चलिए आज हम देखेंगे उत्तराखंड सामान्य ज्ञान से संबंधित टेस्ट सीरीज का भाग 22। यहाँ भी हम देखेंगे 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों को। हम लगातार उत्तराखंड टेस्ट सीरीज के भागों को देख रहे हैं। यहाँ पर हम उन प्रश्नों को देखते हैं जो पूर्व एग्जाम में पूछे गए हैं या जिनके आने की पूर्ण संभावना है। तो चलो शुरू करते हैं उत्तराखंड टेस्ट सीरीज का भाग 22। आज का हमारा जो पहला प्रश्न है वो है, कौन सा स्थान गढ़वाल में स्वतंत्रता आंदोलन का गढ़ था? तो इनमें से कौन सा स्थान जहाँ से गढ़वाल में स्वतंत्रता आंदोलन को लीड किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दुगड्डा। जैसे कुमाऊं में अल्मोड़ा से स्वतंत्रता आंदोलन को लीड किया गया, वैसे ही गढ़वाल में क्रांतिकारियों ने दुगड्डा को चुना। दुगड्डा को जो बसाया था, इसको बसाया था पंडित धनीराम मिश्र ने। धनीराम मिश्र ने इसको इसको अपने खेत में बसाया था दुगड्डा को। यहीं से यह शहर बसना शुरू हुआ। और अब बात करें तो श्री प्रसाद डबराल ने जो सारा अपना जितना भी कार्य किया वो इसी शहर में किया। कुली बेगार डोलापाल की जो कुमाऊं के प्रसिद्ध आंदोलन है उनको भी गढ़वाल में इसी शहर में चलवाया गया। क्रांतिकारी भवानी सिंह रावत का संबंध भी इसी शहर से है। ठीक है, आगे देखते हैं। टिहरी बांध निर्माण की जिम्मेदारी केंद्र सरकार ने कब स्वयं ली? तो उन्नीस सौ बहत्तर से शुरू हुआ था टिहरी बांध निर्माण। तो इतना आराम से काम चला, इस स्वीकृति मिल गई थी उन्नीस सौ बहत्तर में। तो धीमे काम चलने के कारण केंद्र सरकार ने इसकी जिम्मेदारी अपने हाथों में ली थी। इसका सही आंसर है उन्नीस सौ अट्ठासी में। और इसके लिए एक अलग नियम बनाया गया टी एच डी सी, और इसकी स्थापना हुई थी बारह जुलाई उन्नीस सौ अट्ठासी में। और इसके बाद इसकी जिम्मेदारी उन्नीस सौ उन्नबे में ले ली टी एस डी सी ने। अगला हमारा पंडित नैन सिंह रावत का जन्म कहाँ हुआ था? तो पंडित नैन सिंह रावत जिनको हम जानते हैं महान सर्वेयर के रूप में, तो इनका जो सर्वेक्षक के रूप में, तो इनका जो जन्म हुआ था वो हुआ था मिलम गांव पिथौरागढ़ में, और ये हुआ था 1830 में। 1830 में इनका जन्म हुआ और इन्होंने ल्हासा से तिब्बत का जो सर्वेक्षण किया सर्वेक्षण किया अंग्रेज़ों के लिए, उसके लिए ये काफ़ी प्रसिद्ध हुए। इन इनकी जो पुस्तक है जो इन्होंने खुद लिखी थी, इसका नाम है अक्षांश दर्पण। अक्षांश दर्पण इनकी अपनी एक पुस्तक है। अगला हमारा प्रश्न, व्यास घाटी कहाँ स्थित है? तो इन चारों में से व्यास घाटी जो स्थित है इसका सही आंसर हो जाएगा व्यास घाटी स्थित है पिथौरागढ़ में। और यहाँ पर व्यास घाटी को दारमा घाटी से जोड़ने वाला जो दर्रा है वो है सिनला दर्रा। व्यास घाटी को जो दारमा से जोड़ता है, दारमा और व्यास को जो आपस में जोड़ता है जो दर्रा, वो है सिनला। ये पिथौरागढ़ में है। अगला हमारा प्रश्न, मैक्स मूलर ने गढ़वाली भाषा की उत्पत्ति किससे मानी? तो भाषा विज्ञानी है मैक्स मूलर, तो इन्होंने गढ़वाली भाषा की उत्पत्ति किस भाषा से मानी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्राकृत भाषा से। अगला हमारा प्रश्न, उल्का देवी देवालय कहाँ स्थित है? तो उल्का देवी जो देवालय स्थित है इसका सही आंसर हो जाएगा पिथौरागढ़ में स्थित है उल्का देवी देवालय। और इसी जुड़ा हुआ एक अन्य देवालय है इसी नाम से जुड़ा हुआ उफराई देवी। उफराई देवी जो देवालय है वो है नौटी गाँव, नौटी गाँव चमोली में, जहाँ से नंदा देवी राजजात का आरंभ होता है। अगला हमारा प्रश्न, मैठाणा माँ मंदिर कहाँ स्थित है? तो मठियाणा माँ या मैठाणा माँ जो मंदिर है वो कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा रुद्रप्रयाग में स्थित है मैठाणा और मठियाणा माँ मंदिर। ऐसा ही जुड़ा हुआ नाम का एक अन्य मंदिर रुद्रप्रयाग में है जिसका नाम है मैखंडा माँ मंदिर। यहाँ से मिली है महिषमर्दिनी की मूर्ति। अगला हमारा प्रश्न है, भोजपत्र का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो इन चारों में से भोजपत्र का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बेदुला न्यूट्रिस है भोजपत्र का वैज्ञानिक नाम। अगर हम इन अन्य की बात करें तो यारसा गम्बो है कीड़ाजड़ी का वैज्ञानिक नाम, कीड़ाजड़ी का ये वैज्ञानिक नाम है। जबकि रूबस निवियस जो नाम है हमारा वो है काला हिसालू का। और बात करें कैनिबस सैटिवा की तो कैनिबस सैटिवा है भांग का। अगला हमारा प्रश्न, मेजर कॉर्बेट का बागान कहाँ स्थित है? तो इनमें से कहाँ मेजर कॉर्बेट का बागान स्थित है? तो अंग्रेजों को बागानों का बहुत शौक होता था, तो उन्हीं में से एक है मेजर कॉर्बेट जिनका बागान स्थित था हवाल बाग नैनीताल में। जबकि बात करें भवाली में एक प्रसिद्ध बागान जो था वो था न्यूटन का बागान, और रामगढ़ में था एक डेरियाज का बागान। तो ये अंग्रेज अफसर थे जिनके बागान उत्तराखंड में थे। अगला हमारा प्रश्न, प्रथम बद्री किसे माना जाता है? तो पांच बद्री उत्तराखंड में है जो चमोली चमोली जिले में स्थित है। तो इनमें से प्रथम बद्री किसे माना जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्रथम बद्री माना जाता है वृद्ध बद्री को। और अन्य बद्रियों की अगर हम बात करें तो विशाल बद्री हम कहते हैं बद्रीनाथ के लिए, बद्रीनाथ जो खुद हैं विशाल बद्री। योगध्यान बद्री, योगध्यान बद्री जो स्थापित हैं, योगध्यान बद्री स्थापित है हमारे पांडुकेश्वर में। और भविष्य बद्री हमारे हैं सुबेन नामक स्थान पर। अगला हम देखते हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय गढ़वाल का डिप्टी कमिश्नर कौन था? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय गढ़वाल का डिप्टी कमिश्नर था बैकेट। होता ये था कि कुमाऊं में शासन करता था कमिश्नर और गढ़वाल के उसके हिस्से में शासन करता था डिप्टी कमिश्नर। तो बैकेट उस समय डिप्टी कमिश्नर थे, जबकि कमिश्नर थे कुमाऊं कमिश्नर थे उस समय रैमजे, जिनका कार्यकाल था अठारह सौ छप्पन से लेकर चौरासी तक। अगला हमारा प्रश्न, गुलाबी कांठा बुग्याल कहाँ स्थित है? तो इन चारों में से कहाँ स्थित है गुलाबी कांठा बुग्याल? तो इसका सही आंसर है उत्तर काशी, जबकि ऐसा एक मिलता जुलता नाम है गुलाब घाटी। तो जो गुलाब घाटी है, गुलाब घाटी वो है काठगोदाम के पास नैनीताल में। दाम। अगला हमारा प्रश्न है, नारायण मंदिर समूह किस जनपद में स्थित है? तो एक मंदिर समूह है नारायण मंदिर समूह, तो ये किस जनपद में स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पिथौरागढ़ में स्थित है नारायण मंदिर समूह। अगला, बम्पा घाटी कहाँ स्थित है? तो बम्पा घाटी जो स्थित है वो है चमोली गढ़वाल में, बम्पा घाटी चमोली में स्थित है। अगला हमारा प्रश्न, पिथौरागढ़ की स्थापना कब हुई? तो पिथौरागढ़ को कब स्थापित किया गया? तो तीन हमारे जो पर्वतीय जिले बने थे, जो एक था उत्तरकाशी, दूसरा था पिथौरागढ़ और तीसरा था चमोली। ये तीनों बने थे 24 फरवरी 1960 को। अगला हमारा प्रश्न, दुसांधगाड़ किस नदी का नाम है? तो दुसांधगाड़ एक नदी के लिए कहा गया है, तो किस नदी के लिए दुसांधगाड़ शब्द का प्रयोग किया गया है? तो इसका सही आंसर है पश्चिमी रामगंगा के लिए कहा गया है। पश्चिमी रामगंगा जो निकलती है दूधातोली श्रेणी से, दूधातोली से ये निकलती है और बिरमा, गगास और बिनोई इसकी सहायक नदियाँ हैं और इसकी जो सहायक नदी है गगास, उसके तट पर है रानीखेत शहर। अगला हमारा प्रश्न, उत्तराखंड की विभूतियाँ किसकी रचना है? तो इन चारों में से किसकी रचना है उत्तराखंड की विभूतियाँ? तो इसका सही आंसर हो जाएगा शक्ति प्रसाद सकलानी की रचना है उत्तराखंड की विभूतियाँ। और जो एक अन्य रचना है गढ़वाल की दिवंगत विभूतियाँ, गढ़वाल की दिवंगत विभूतियाँ, दिवंगत विभूतियाँ जो ये रचना है ये है भक्त दर्शन की रचना है गढ़वाल की दिवंगत विभूतियाँ। अगला हमारा प्रश्न, हिमालय साक्षी है किसकी रचना है? हिमालय साक्षी है किसकी रचना है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा महावीर प्रसाद गैरोला। और ऐसी मिलती जुलती दो अन्य रचनाएं भी हैं, एक है भीड़ साक्षी है तो वो है रमेश पोखरियाल निशंक की, पोखरियाल निशंक की, और एक दूसरी है समय साक्षी है, समय साक्षी है जो रचना है वह इतिहास साहित्यकार हिमांशु जोशी की, हिमांशु जोशी की है समय साक्षी है। अगला हमारा प्रश्न, तीलू रौतेली, तीलू रौतेली का मूल नाम क्या था? तो तीलू रौतेली का जो मूल नाम था वो है तिलोत्तमा। तिलोत्तमा जो तीलू रौतेली का मूल नाम था। तीलू रौतेली को हम जानते हैं गढ़वाल की लक्ष्मीबाई हम इनको कहते हैं और जॉन ऑफ आर्क भी इन्हें कहा जाता है। कत्यूरियों का इन्होंने दमन किया था उत्तराखंड में। जब इन्होंने कत्यूरियों, जब ये तीलू रौतेली का जो काल है उस समय चंद जो शासक थे वो थे बाज बहादुर चंद। अगला हमारा प्रश्न, सल्ट का गांधी किसे कहा जाता है? तो इन चारों में से किसे सल्ट का गांधी कहा जाता है? सल्ट अल्मोड़ा का एक स्थान है, तो सल्ट का गांधी कहा जाता है हमारा हरगोविंद पंत को। इनको और इनको एक अन्य चीज़ भी कहा जाता है, एक अन्य नाम से जाना जाता है, वो है कुमाऊं कांग्रेस की रीढ़। कुमाऊं कांग्रेस की रीढ़, कांग्रेस की रीढ़ के नाम से इन्हें जाना जाता है। और उन्नीस सौ और 1920 में जो कुमाऊं परिषद का जो सम्मेलन हुआ काशीपुर में, उसकी अध्यक्षता भी इन्होंने, इन्होंने ही की थी सल्ट के गांधी ने। तो ये थे हमारे आज के प्रश्न।